हेलो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं।
आपने आप लगाइए, इसके बाद सिक्स क्वेश्चन देखिएगा। समझ में आ रहा होगा, टेक्निकल नहीं है, कोई नई चीज़ नहीं है। एजम्पशन आप अपने आप चेक करेंगे कि कौन सा फंक्शन दिक्कत क्रिएट कर रहा है। देखिए सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, I is equal to integral under root a x plus b. Under root का मतलब पावर हाफ होती है, a x plus b to power half. अब जरा एक बात समझिएगा, जब भी होल पावर हो, जब भी होल पावर लिखी हो, इसके अंदर चाहे जो लिखा हो, इसको आप x मानेंगे तो ये बन जाएगा x टू पावर n। उसका इंटीग्रल क्या होता है, x to power n plus one upon n plus one. ठीक है, अब प्रॉब्लम यहां तो x लिखा नहीं है, यहां तो ए एक्स प्लस बी है और हमने कहा x होना चाहिए। अगर होना चाहिए और नहीं है तो क्या करेंगे, उसको t मान लेंगे। मान लीजिए let A x plus b बराबर टी। डिफ्रेंशिएट करो, ए एक्स का डिफ्रेंशिएशन ए, एक्स का वन होता है, जहां पर एक्स का करेंगे वहां डी एक्स लिखेंगे, यहाँ डी टी, तो डी एक्स की वैल्यू क्या होगी, one upon a d t. रख दो यहां पर। So I is equal to integral, ये हो जाएगा टी टू पावर हाफ और ये हो जाएगा डी टी अपान ए, ये वन अपान ए बाहर हो जाएगा और टी टू पावर हाफ में फॉर्मूला किसका लगेगा, x to power n, x power n plus one upon n plus one, ये हो जाएगा t to power half plus one upon half plus one plus constant. इसको कैलकुलेट कर लो, वन अपान ए, ये थ्री बाई टू, तो ये थ्री ए यहां आएगा, टू ऊपर चला जाएगा और ये हो जाएगा टी की power three by two, t का मान रख दो तो two by three a into a x plus b to power three by two plus constant. तो दिस इज सिक्स क्वेश्चन। एक सेकेंड, सेवेंथ नोट करिए आप। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, seventh, I is equal to integral x root x x into under root x plus two. अब आप कहेंगे भाई दिक्कत तो रूट वाली चीज कर रही है, एक तो मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है, प्रोडक्ट रूल लगा हमको बताया नहीं गया ना हम लगा पाएंगे यहां पर, ठीक है। एक जैसे फंक्शन का प्रोडक्ट रूल भी नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब आप कहेंगे ठीक है, ये जब क्वेश्चन बोर्ड में आएगा तब तक तो प्रोडक्ट रूल हमको बताया जा चुका होगा, तो प्रोडक्ट रूल में एक जैसा फंक्शन नहीं होना चाहिए, ये भी अलजेब्रा ये भी अलजेब्रा नहीं चलेगा। एक अलजेब्रा हो, एक ट्रिग्नोमेट्री हो या इनवर्स हो या एक्सपोनेंशियल हो तो चलेगा। दिक्कत कौन कर रहा है, अंडर रूट वाली चीज। अब उससे क्या मिलेगा मुझे नहीं मालूम, जो दिक्कत कर रहा है पहले उसको हटाओ वहां से। हमने क्या किया, x प्लस टू को t मान लिया, तो dx की वैल्यू क्या आएगी, dt। अब आप कहेंगे साहब यहां तो dt हो गया, यहां पर t हो गया, ई भाई साहब क्या करेंगे, तो इनकी जगह आप करेंगे x is equal to t minus two, क्योंकि हमको अल्टीमेटली पूरे फंक्शन को t में कन्वर्ट करना पड़ेगा। रख दो यहां पर, so I is equal to integral x रखे t माइनस टू और ये है अंडर रूट टी और ये हो गया डी एक्स डी टी। अब रूट टी अंदर चला जाएगा, ये अंदर नहीं जा सकता था, ये अंदर जाता तो स्क्वायर बन के जाता और रूट के अंदर x square plus two x को इंटीग्रेट हम नहीं कर सकते थे। तो आप क्या करेंगे, इस रूट टी को अंदर ले आओ और रूट टी आएगा टी के साथ, t into under root t minus two under root t. अब अंडर रूट के अंदर इंटीग्रल नहीं होता है, उसको पावर फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो देखिए ये लिखा क्या है, ये t की पावर वन है, ये t की पावर हाफ है। रूट हमने बताया हाफ पावर होती है, ये हमने बताया था हाफ पावर होती है। ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो पहले तो पावर ऐड हो जाएगी, तो t की पावर थ्री बाई टू हो जाएगी। अभी इंटीग्रल नहीं हो रहा है, अभी इसको कैलकुलेट कर रहे हैं। माइनस टू टी की power one by two d t. अब इसको इंटीग्रेट कर दो, इसका इंटीग्रल क्या होगा, t to power three by two plus one upon three by two plus one minus two into t to power half plus one upon half plus one plus c. अब वैल्यू रख दीजिए उठा करके, अभी बाद रखिएगा। ये t to power five by two आएगा, ये टू बाई फाइव हो जाएगा, फाइव बाई टू आएगा, टू ऊपर चला जाएगा, प्लस यहाँ का टू ऊपर जाएगा तो वो जाएगा फोर बाई थ्री माइनस है four by three t to power three by two plus c. अब टी का मान रखिए उठा करके, तो आएगा टू बाई फाइव, टी की वैल्यू क्या है एक्स प्लस टू, तो आएगा x plus two two power five by two minus four by three x plus two two power three by two plus constant. This is question number seventh. Next देखिए, मेथड कोई नहीं है, फिर हम बता दें इंटीग्रल में खास बात है कि इंटीग्रेबल होना चाहिए। जब वो इंटीग्रेबल होगा तभी इंटीग्रेट कर सकेंगे। जो दिक्कत क्रिएट करे उसको टी मानिए, शर्त उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए और डिफ्रेंसिएशन करने के बाद पूरा सिस्टम टी में कन्वर्ट हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता है तो समथिंग इज रॉन्ग देयर, वो चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन देखिए, I is equal to integrate. Eighth कह रहा है x into under root one plus two x square d x. अभी हम बता चुके हैं रूट वाली चीज दिक्कत कर रही है, तो इसको टी मान लीजिए अंदर वाली चीज को। Let one plus two x square is equal to t. अभी ये एक्स हटेगा कि नहीं हटेगा हमको नहीं मालूम, उस वाले क्वेश्चन में नहीं हट रहा था तो मुझे एक्स की वैल्यू भी टी के टर्म में रखनी पड़ी थी। इसको डिफ्रेंशिएट करो तो क्या आएगा, इसका फोर एक्स हो जाएगा इंटू डी एक्स हो जाएगा is equal to d t. तो डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, d t upon four x. उठा के रख दो। So I is equal to, देखो इसको आपने कुछ नहीं माना है, इसको मत छेड़िए, इसको आपने टी माना है तो ये हो जाएगा टी की पावर हाफ और ये हो जाएगा d t upon two x, four x. ये एक्स एक्स कट गया, ये कट गया, ना कटता तो मुझे यहां से निकालना पड़ता, ठीक है। तो ये वन बाई फोर बाहर हो गया, यहां क्या बचेगा टी पावर हाफ, तो t to power half plus one upon half plus one plus c. C को लिख देंगे, c is a constant of integration.
ये क्या आएगा थ्री बाई टू, तो one by four into three by two ऊपर जाएगा into t to power three by two plus c, तो आएगा टू से टू कट जाएगा तो आएगा वन बाई सिक्स, टी क्यों लिख दो उठा करके, one plus two x square to power three by two plus c. This is question number eight. Nine, फिर वही चीज बार बार हम कहते हैं, जो दिक्कत करे उसको टी मानना है बस, और कोई मतलब नहीं यहां पर है। नाइन्थ कह रहा है I is equal to integrate of four x plus two into under root x square plus x plus one, x square plus x plus one d x. Root वाली चीज दिक्कत कर रही है, इसको टी मानिए, मान लेते हैं। Let x square plus x plus one is equal to t. X square का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स और एक्स का वन, इसके साथ क्या लिखा जाएगा डी एक्स, टी का डी टी, तो जहां डी एक्स है वहां क्या आएगा d t upon two x plus one, रख दो उठा के यहां पर। So I is equal to, अब थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, देखो मेरे पास यहां पर आएगा, पहले इसको हम छेड़ नहीं रहे, ये हो गया टी की पावर हाफ, ये हो गया d t upon two x plus one, यहां पे आइए, ये लिखा फोर एक्स प्लस टू और यहां आएगा टू एक्स प्लस वन, तो यहां से टू कॉमन ले लीजिएगा, अंदर बचेगा two x plus one. Constant के साथ ऐसा कर सकते हैं, ये कट गया पूरा का पूरा, ये टू बाहर हो गया, इंटीग्रल क्या बचेगा टी पावर हाफ डी टी, इसको इंटीग्रेट एक्स पावर एन का फॉर्मूला बताया गया है, तो आएगा two t to power half plus one upon half plus one, ये आएगा थ्री बाई टू, तो four by three t to power three by two plus c, t का मान रख दो, तो फोर बाई थ्री टी की वैल्यू क्या है x square plus x plus one to power three by two plus c. This is question number ninth. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहले नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करिए और थोड़ा सा उसको अपने आप टैकल करने की कोशिश करिए, लड़िए उससे, डरवाइए उसको कि आप उस क्वेश्चन को जीत सकते हैं उससे। जब नहीं लड़, लड़ पाएंगे तब हम तलवार आपको पकड़ाएंगे। देखिए टेंथ क्वेश्चन, जरा थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे इसमें। I is equal to integration of one upon x minus root x d x. देखिए एक तो अब आप कहेंगे साहब पूरा पूरा डिनोमिनेटर, पूरा पूरा डिनोमिनेटर दिक्कत कर रहा है। अब पूरा पूरा डिनोमिनेटर अगर टी मान लोगे तो उसका डिफ्रेंसिएशन कहां से लाओगे? देखिए अगर रूट एक्स को टी मानते हैं तो रूट एक्स का differentiation one upon root x होता है। तो अब रूट एक्स को टी ऐसे मानेंगे, देखिए ध्यान से, हम यहां से अंदर से रूट एक्स कॉमन ले लेंगे, एक्स से जब रूट एक्स कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, यहाँ रूट एक्स बचेगा, यहाँ माइनस वन बचेगा। अब इस ब्रैकेट वाली चीज को टी मानिए, क्योंकि किसी चीज को टी मानेंगे तो उसका डिफ्रेंसिएशन भी तो सर्च करके लाना पड़ेगा। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, let root x minus one, जो ब्रैकेट में लिखा है इसको टी मानिए। रूट एक्स का मतलब क्या होता है, एक्स पावर हाफ, यानी ये लिखा हुआ है x power half minus one बराबर टी। इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, n x power n minus one, यानी कि one by two x power one by two minus one d x बराबर डी टी। मैं इस प्रकार से डिफ्रेंसिएशन कर रहा हूं ये मान के कि ये आपको नहीं आता है। तो ये क्या होगा, half x power minus half d x बराबर डी टी। देखो माइनस हाफ जब नीचे डिनोमिनेटर में जाएगा तो प्लस में हाफ आएगा, रूट हो जाएगा, तो आएगा one upon two under root x d x is equal to d t. जहां डी एक्स है वहां क्या लिखेंगे, two under root x d t. इतनी, इतना बड़ा तामझाम यहां नहीं करेंगे आप, आप डायरेक्ट डिफरेंशिएशन करेंगे। हाँ चलिए कहीं दिक्कत आ रही है तो एक आध स्टेप बढ़ा दीजिए, रख दो यहां पर। So I is equal to, so I is equal to, देखिए ये डी एक्स है, क्या रखेंगे, two root x d t, two under root x d t. इस अंडर रूट एक्स को हमने कुछ नहीं माना है, इसको बाहर लिखा रहने दीजिए, और ये आएगा अंडर रूट, इसको हमने टी माना है तो इंटू टी रख दीजिए उठा करके। इसी, ये जो इसका डिफ्रेंसिएशन है इसी के लिए हमने ये रूट एक्स बाहर निकाला है। ये रूट एक्स रूट एक्स कट गया, टू बाहर हो गया, ये वन अपान टी बचेगा, one upon t d t. और आप जानते हैं वन अपान एक्स का इंटीग्रल होता है लॉग एक्स, तो log t plus constant, t का मान रख दो तो two log root x minus one plus c. इस प्रकार से this is question number tenth. Eleven देखिए, एलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, I is equal to integral x upon under root x plus four. देखो दिक्कत तो रूट वाली चीज ही करती है, तो आप उसको टी मानेंगे, मानेंगे, मान लीजिए let x plus four is equal to t, तो इसको डिफ्रेंशिएट करो तो d x is equal to d t. So I is equal to integral, देखिए मैंने ऊपर वाले x को कुछ नहीं माना है, x लिखा रहने दीजिए, अपान इसको t माना है तो अंडर रूट टी हो जाएगा और ये dt हो जाएगा। अब आप कहेंगे साहब ना तो इस x को काटने के लिए कुछ dt के साथ आया और ना ही ये हटा, और जब तक ये हटेगा नहीं तब तक integration हो नहीं सकता। तो अब इस x को कैसे हटाएंगे, यहां से देखिए x की वैल्यू क्या निकल रही है, t माइनस फोर, बस यहां रख दीजिए उठा करके, t minus four upon under root of t d t. अब इसको अलग अलग कर दो, देखो t upon under root t minus four upon under root t, इसको ऊपर ले जाओ तो ये क्या हो जाएगा, टी की power half minus four T की power minus half d t. बस इसको इंटीग्रेट कर दीजिए। देखिए टी की पावर हाफ का इंटीग्रल क्या होगा, t to power half plus one upon half plus one minus four t की power minus half plus one upon minus half plus one plus c. तो ये क्या आएगा, t to power three by two into two by three, ये नीचे थ्री बाई टू आएगा ना, और minus four t to power half upon half plus c, इसको ऊपर ले जाओ तो two by three t to power three by two minus ये आ जाएगा ऊपर eight into t to power half plus c, t का मान रख दो तो टू बाई थ्री, टी की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू है एक्स प्लस फोर, तो x plus four to power three by two minus eight into under root x plus four plus c, इस प्रकार से वैल्यू आएगी। थोड़ा डिजिट फॉन्ट छोटे हैं, इसको देख लीजिएगा। ये है क्वेश्चन नंबर 11। अब देखिए अगला 12 एंड 13, इसको पहले अपने आप लगाइए, थोड़ा फाइट करिए। देखिए अगर t की वैल्यू ना भी रखना चाहें तो आंसर यही छोड़ दीजिए, या लिख दो where t is equal to x plus four, तब भी सही माना जाएगा। देखिए एलेवेंथ क्वेश्चन क्या करता है, एलेवेंथ हो गया, ट्वेल्थ देखिए जरा, ट्वेल्थ क्वेश्चन। देखिए एक चीज और है, एक होता है कि हमको जब इंटीग्रल आ जाएगा, हमारे सोचने के हिसाब से आंसर आ जाएगा, then I will start. No, ऐसी बात नहीं है। जो दिक्कत करे इसको टी मानिए, लड़िए थोड़ा सा, देखिए कहां तक आप पहुंचते हैं, फिर सोचिए उसके बारे में। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, I is equal to integration of x cube minus one whole to power one by three into x power five d x. देखिए सबसे बड़ी दिक्कत तो ये कर रहा है जो वन बाई थ्री के ऊपर लिखा है होल पावर में, तो आप इसको टी मान लीजिए। Let x cube minus one is equal to t. अब आप कहेंगे क्या इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है, हमको नहीं मालूम। डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है नहीं प्रेजेंट है तो बात की बात है, जो दिक्कत कर रहा है उसके लिए तो लाठी लेके दौड़ाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इसको टी माना, इसका differentiation two x square sorry three x square d x is equal to d t, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, d t upon three x square. हमने इसको टी क्यों माना, क्या इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है ऐसा मुझे मालूम था, थोड़ा बहुत मालूम था, लेकिन मुझे दिक्कत कर रहा था ये, इसलिए इसको हटाया हमने। अब देखिए यहां रख देते हैं value, so I is equal to इसको t माना आपने, इसको कुछ नहीं माना, और dx हो गया dt upon three x square. जरा ध्यान से देखिए आप, ये थ्री तो बाहर निकाल रहा हूं, ये x पावर फाइव है, ये एक्स स्क्वायर है, दो पावर कम हो जाएगी, ये एक्स क्यूब बचेगा। अब आप बताइए क्या पूरा फंक्शन t में कन्वर्ट हुआ? नहीं। कौन दिक्कत कर रहा है? एक्स क्यूब। इसके लिए कोई सोल्यूशन है? जी हाँ, जो हमने एजम्पशन किया था ना, वहां से एक्स क्यूब की वैल्यू क्या आएगी? टी प्लस वन। ये यहां रख दो उठा करके, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? I is equal to integral one by three बाहर, ये होगा t की power one by three, x square की वैल्यू क्या निकलेंगे एक्स क्यूब की जगह t plus one, t plus one d t. अब पूरा सिस्टम t में कन्वर्ट हुआ। तो ये देखना पड़ेगा कि भाई हल एक्स पावर फाइव था, थोड़ा कम हुआ, एक्स क्यूब बचा, फिर उसको हटाया हमने, ठीक है। अब इसको अंदर ले जाओ, देखो ये जब इस t के साथ आएगा, इसकी पावर वन है, इसकी पावर वन बाई थ्री है, और मल्टीप्लाई में पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है। तो t power one plus one by three कितना आएगा, वन प्लस वन बाई थ्री यानी फोर बाई थ्री और plus t power one by three. अब इसको इंटीग्रेट करो तो क्या आएगा, one by three t to power four by three plus one upon four by three plus one plus t to power one by three plus one upon one by three plus one. ये यहाँ इंटीग्रल मैं नहीं कर रहा था, यहां पर ये मल्टीप्लाई हो रहा था, इसलिए सेम बेस होने पर पावर ऐड कर रहा था। ये पूरा हो गया और बाहर प्लस सी कांस्टेंट कर दिया वन बाई थ्री। ये क्या आएगा, t to power four by three plus one क्या होगा, seven by three upon seven by three plus t to power four by three upon four by three plus c. अब इसको अंदर ले जाओ, देखो ये वन बाई थ्री है, ये सेवन बाई थ्री क्या हो जाएगा, थ्री ऊपर जाएगा, आएगा three by seven t to power seven by three plus ये वन बाई थ्री है into three by four t to power four by three plus c. यहां से थ्री कट गया, यहां से थ्री कट गया। अब टी का मान रख दो, क्या आएगा वन बाई सेवन, टी की वैल्यू क्या आएगी, x square minus one, x cube minus one, तो आएगा x cube minus one to power seven by three plus one by four x cube minus one to power four by three plus c. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। नेक्स्ट देखिए थर्टीन। पहले अपने आप करिएगा, इंटीग्रल टफ माना जाता है, बहुत टफ नहीं है लेकिन थोड़ा टेक्निकल माना जाता है, और इसमें करीब दस ग्यारह एक्सरसाइज हैं आपके NCERT में और बत्तीस एक्सरसाइज हैं आर डी शर्मा में। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, I is equal to integral of x square upon two plus three x cube to power three d x. देखो एक तो होल पावर है, अभी हमने कहा होल पावर जैसे ही होगी उसके अंदर जो भी लिखा उसका मन में हम एक्स मानेंगे, अगर एक्स नहीं है तो उसको एज्यूम करना पड़ेगा। इसको एज्यूम करिए, let two plus three x cube is equal to t, इसको डिफ्रेंशिएट करो, टू का जीरो, इसका आएगा nine x square d x is equal to d t, जहां डी एक्स है वहां क्या लिखेंगे, d t upon nine x square रख दो यहां पर। So I is equal to x square को छेड़ेंगे नहीं, इसको आपने टी माना है, टी पावर थ्री आएगा और ये हो जाएगा d t upon nine x square, ये कट गया, नाइन तो कांस्टेंट है, बाहर निकाल लो, वन बाई नाइन इंटीग्रल। देखिए अपान में टी क्यूब है, अपान में केवल एक फार्मूला हमको मालूम है वन अपान एक्स। अगर पावर एक्स की कुछ और है, वन टू थ्री फोर है, तो उसको ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा t to power minus three d t, तो one by nine t to power minus three plus one upon minus three plus one plus c, तो ये माइनस टू आएगा, तो one by minus eighteen t to power minus two plus c minus one by eighteen. देखो टी टू पावर माइनस टू को एज इट इज छोड़ दीजिए या वन अपान टी स्क्वायर लिख दीजिएगा, टी का मान रख दो माइनस वन बाई एटीन और टी की वैल्यू क्या है two plus three x square to power two plus c. इस प्रकार से हमने थर्टीन क्वेश्चन डिस्कस किए, जो कि इस एक्सरसाइज में थर्टी नाइन क्वेश्चन हैं। Rest thirteen I will do in the next video and next thirteen I will do in the third video. Okay, thank you.